हेलो बच्चों, ये क्वेश्चन आपका सिस्टम ऑफ पार्टिकल चैप्टर का है। देखिए क्वेश्चन बहुत ही सिंपल है, बस ध्यान से देखिएगा। देखिए क्वेश्चन में क्या कह रहा है, so that the angular momentum about any point of a single particle moving with constant velocity remains constant throughout the motion. बच्चों यहाँ पे कोई एक सिंगल पार्टिकल है जो कि कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है और हमें यहाँ पे ये प्रूव करना है कि इस पार्टिकल का जो angular momentum होगा about any point remains constant रहने वाला है थ्रू आउट द मोशन। देखो सबसे पहले यहाँ पे बच्चों हम एक पार्टिकल है जो कि किसी पर्टिकुलर एक डायरेक्शन में मूव कर रहा है, हमें, हमने ये मान लिया कि उसकी डायरेक्शन ये है, ठीक है। तो ये we velocity से किसी कांस्टेंट वेलोसिटी से इस डायरेक्शन में मोशन कर रहा है, ठीक है, ऐसे आगे की तरफ मोशन कर रहा है। अब देखो बच्चों हमें इस पार्टिकल का angular momentum बताना है। तो किसी भी पार्टिकल का अगर आपको angular momentum बताना है तो angular momentum किसी पॉइंट के अबाउट बताया जाता है, ठीक है। मतलब हमें यहाँ पे एक पॉइंट डिसाइड करना पड़ेगा। तो हमने यहाँ पे एक पॉइंट ले लिया, ये वाला पॉइंट ले लिया, ठीक है। हमने तो बच्चों हमने ये पॉइंट ले लिया, हमें इस पॉइंट के अबाउट क्या बताना है, इसका angular momentum बताना है, ठीक है। अब देखो बच्चों हम क्या करेंगे यहाँ पे, angular momentum का फॉर्मूला तो सभी को पता होगा, आर क्रॉस पी होता है। पी क्या होता है, मोमेंटम होता है। ये आर क्या होता है, पोजीशन वेक्टर होता है। पोजीशन वेक्टर मतलब इस पार्टिकल का एड्रेस। अब देखो बच्चों पोजीशन वेक्टर कैसे ड्रॉ किया जाता है, जैसे ये पॉइंट है ना, तो इस पॉइंट से ये जो पार्टिकल है यहां से लेकर के यहां तक आपको एक पोजीशन वेक्टर बताना है, बनाना है। तो ये पोजीशन वेक्टर क्या बता रहा है, इस पॉइंट से, इस पॉइंट से इसका एड्रेस बता रहा है कि इसका एड्रेस ये है, ठीक है। समझ में आ गया इतना, ये आपका पोजीशन वेक्टर है। अब देखो इसका मतलब आप ये भी समझ सकते हो कि इस पॉइंट से ये इतनी डिस्टेंस दूर है। अब देखो बच्चों ये जो पोजीशन वेक्टर है ये एक वेक्टर क्वांटिटी होता है, ठीक है। तो इस पोजीशन वेक्टर का जो डायरेक्शन है, ऐसे इस लाइन को ऐसे आगे प्रोड्यूस कीजिए, <clears throat> ये उसका डायरेक्शन है। तो ये पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन है। पर ये जो पोजीशन वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होगा ना, इस वेक्टर का जो मैग्नीट्यूड होगा वो यहां से लेकर के यहां तक का लेंथ ही होगा, ठीक है। कंफ्यूज मत होना, इसे मैंने आगे इसलिए प्रोड्यूस कर रखा है, ये उसका डायरेक्शन है, ठीक है। अब सपोज करके यहाँ पे कुछ थीटा एंगल बन रहा है, ये वेलोसिटी का डायरेक्शन है, ये पोजीशन वेक्टर का डायरेक्शन है। देखो बच्चों मोमेंटम का फॉर्मूला क्या होता है, मास इनटू वेलोसिटी। जिधर वेलोसिटी की डायरेक्शन होती है उसी तरफ मोमेंटम का डायरेक्शन भी होता है, ठीक है, इतना आपको पता होना चाहिए। तो इस पार्टिकल का वेलोसिटी का डायरेक्शन ये है तो मोमेंटम का डायरेक्शन भी यही होगा, समझ में आ रहा है। तो आप ऐसे भी समझ सकते हो कि मोमेंटम का डायरेक्शन इस तरफ है, तो ये जो आर क्रॉस पी है ना, आर और मोमेंटम का डायरेक्शन, इन दोनों में ये थीटा एंगल बन रहा है, ठीक है। अब देखो बच्चों इसे आगे हम ऐसे भी लिख सकते हैं, ये आर लिखा, यहाँ पे क्रॉस बनाया, मोमेंटम की जगह में मास इंटू वेलोसिटी लिख दीजिए, ठीक है। तो इसे हम फाइनली ऐसे भी लिख सकते हैं, मास क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, तो मास को बाहर कर दीजिए, फाइनली ये हो जाएगा आपका आर क्रॉस वी, समझ में आ रहा है। तो ये जो आर और वी है ना, आर वेक्टर ये है, उसकी डायरेक्शन ये है, ठीक है, और ये वेलोसिटी वेक्टर है, तो इन दोनों में जो एंगल बन रहा है थीटा एंगल बन रहा है। अब देखो बच्चों ये देखो ये भी एक वेक्टर है, ये भी एक वेक्टर है, तो ये दो वेक्टर का यहाँ पे बच्चों क्रॉस प्रोडक्ट हो रहा है, ये क्रॉस प्रोडक्ट है, ये मल्टीप्लाइकेशन नहीं है, क्रॉस प्रोडक्ट है। तो क्रॉस प्रोडक्ट का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, क्रॉस प्रोडक्ट का फॉर्मूला आपको आना चाहिए। तो बच्चों वो जो फॉर्मूला होता है वो होता है आर वी Sine theta an unit vector. ये यूनिट वेक्टर है, ठीक है। ये यूनिट वेक्टर क्या होता है, डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करेगा। ये जो यूनिट वेक्टर है इस एल वेक्टर का, एल वेक्टर मतलब ये angular momentum है, इस angular momentum की डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। वेक्टर के पास ये तो मैग्नीट्यूड है बच्चों, यहाँ से लेकर के यहाँ तक मैग्नीट्यूड है, इस वेक्टर का ये मैग्नीट्यूड है और ये उसकी डायरेक्शन है, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड इंटू डायरेक्शन क्या होता है, वेक्टर होता है, ठीक है। इतना तो पता है ना आप लोगों को। अब देखो हम इससे आगे हम क्या करेंगे, देखो बच्चों यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ से एक लाइन प्रोड्यूस कीजिए इस तरफ और यहाँ से एक नीचे की तरफ एक लाइन प्रोड्यूस करो, तो ये आपका ओ पॉइंट हो गया, ये आपका पी पॉइंट हो गया और ये आपका एम पॉइंट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर ये थीटा एंगल बन रहा है तो यहाँ पे भी बच्चों क्या बनेगा, थीटा ही एंगल बनेगा। देखो हमें यहाँ पे ये प्रूफ करना है कि जो angular momentum है remains constant throughout the motion. ये पार्टिकल जो ये थ्रू आउट द मोशन जो कर रहा है ना, ये पार्टिकल यहाँ पे भी पहुंचेगा, थोड़ी देर के बाद यहाँ पे भी पहुंचेगा। तो इस पॉइंट के अबाउट जो इसका angular momentum रहने वाला है वो कांस्टेंट रहने वाला है, यही हमें यहाँ पे प्रूफ करना है। देखो बच्चों angular momentum का फॉर्मूला तो ये हमें मिल गया। देखो पार्टिकल का जो मास है वो तो कांस्टेंट रहने वाला है, वेलोसिटी भी कांस्टेंट रहने वाला है, समझ रहे हो ना। इसे हम ऐसे लिख सकते हैं, देखो M V R sine theta और ये यूनिट वेक्टर। अब देखो बच्चों यहाँ पे मास तो कांस्टेंट है पार्टिकल का, वेलोसिटी भी कांस्टेंट है। क्वेश्चन में ये गिवन है कि उसका जो वेलोसिटी है वो क्या है, कांस्टेंट है। तो ये दोनों के दोनों तो कांस्टेंट है, तो इनका मल्टीप्लाइकेशन भी कांस्टेंट आएगा। लेकिन बच्चों हमें यहाँ पे अगर ये आर साइन थीटा भी अगर कांस्टेंट आएगा देन ये angular momentum क्या प्रूफ हो जाएगा, कांस्टेंट प्रूफ हो जाएगा। हमें यही प्रूफ करना है कि जो angular momentum about a point वो क्या है बच्चों, रिमेन्स कांस्टेंट है। तो ये आर साइन थीटा भी कांस्टेंट आना चाहिए, यही हमें प्रूफ करना है यहाँ पे कि आर साइन थीटा की वैल्यू भी क्या है, कांस्टेंट है। देखो इससे कैसे प्रूफ करेंगे बच्चों, देखो यहाँ पे अगर मैं इस राइट एंगल ट्रायंगल को कंसीडर करता हूं तो साइन थीटा का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर आपका ये है, ये आपका 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे बन रहा है, ठीक है, ये आपकी परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये आपकी हाइपोटेन्यूज है। तो बच्चों यहाँ पे देखो तो ये क्या था आपका आर वेक्टर था ना, ये आपका आर वेक्टर था, और ये आर देखो यहाँ से मैंने वेक्टर का साइन हटा दिया, आर क्रॉस वी क्या होता है, आर वी साइन थीटा होता है। तो ये आर क्या है, इस पोजीशन वेक्टर का मैग्नीट्यूड है। तो बच्चों ये जो पोजीशन वेक्टर था, इस पोजीशन वेक्टर का यहाँ से लेकर के यहाँ तक का जो लेंथ होगा ना वो क्या होगा, इस पोजीशन वेक्टर का मैग्नीट्यूड होगा, उसे हमने आर बोल दिया। इसका मैग्नीट्यूड है जो ओपी है, ओपी का जो मैग्नीट्यूड है वो आर है। तो sine theta is equal to क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर यहाँ पे ओ एम है, हाइपोटेन्यूज क्या है, आर है। तो फाइनली ये जो ओ एम है बच्चों, O M is equal to क्या आ रहा है, आर साइन थीटा आ रहा है। तो ये जो आर साइन थीटा है, आर साइन थीटा की वैल्यू आई ओ एम आई। लेकिन बच्चों अभी देखो ये पार्टिकल तो मूव कर रहा है ना, आगे भी तो मूव कर रहा है, तो ये पार्टिकल यहाँ पे भी पहुंचेगा, यहाँ पे भी पहुंचेगा। तो ये पार्टिकल जब यहाँ पे पहुंचेगा तो इसका पोजीशन वेक्टर क्या हो जाएगा, ये वाला इसका पोजीशन वेक्टर हो जाएगा। अब वेलोसिटी की डायरेक्शन क्या होगी, ये वाली वेलोसिटी की डायरेक्शन होगी। समझ में आ रहा है, वेलोसिटी तो कांस्टेंट है।
लेकिन बच्चों यहाँ पे जो पोजीशन वेक्टर का मैग्नीट्यूड था उसकी लेंथ इतनी थी, यहाँ पे पोजीशन वेक्टर की लेंथ क्या हो गई, ज्यादा हो गई। अब पार्टिकल यहाँ पहुँच गया मान लो, अब देखो इसका जो पोजीशन वेक्टर हो जाएगा वो ये हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रहा है इतना। ये उसका पोजीशन वेक्टर है, ये उसका पोजीशन वेक्टर है और ये वेलोसिटी की डायरेक्शन है। लेकिन बच्चों यहाँ पे ध्यान से देखो, ये देखो ये जो ये जो पोजीशन वेक्टर था, इस पोजीशन वेक्टर की लेंथ यहाँ पे छोटी थी, यहाँ पे लेंथ बड़ी हो गई, यहाँ पे लेंथ बड़ी हो गई, समझ में आ रहा है। अब देखो यहाँ पे एंगल क्या था, बड़ा था, यहाँ पे एंगल थोड़ा छोटा हो गया, यहाँ पे एंगल और छोटा हो गया। तो बच्चों ये जो आर है, आर भी चेंज कर रहा है, ये थीटा एंगल भी चेंज कर रहा है। लेकिन बच्चों अगर ये देखो आर साइन थीटा जो है ना इज इक्वल टू क्या है, ओ एम आया है। जब मैं ये वाला ट्रायंगल कंसीडर कर रहा हूं तो यहाँ पे क्या आएगा, ये ओ एम आएगा, ठीक है, R sine theta is equal to क्या आएगा, ओ एम आएगा। लेकिन अगर मैं ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल कंसीडर करता हूं, ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल, ये वाला राइट एंगल ट्रायंगल, तो बच्चों इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल के लिए भी ये ओ एम क्या है, कॉमन ही है। इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल के लिए भी ये ओ एम कॉमन है, इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल के लिए भी ये ओ एम कॉमन है, और इस वाले राइट एंगल ट्रायंगल के लिए भी ये ओ एम क्या है, कॉमन है। तो बच्चों ये जो आर की वैल्यू तो चेंज होती रहेगी, साइन थीटा की वैल्यू भी चेंज होती रहेगी, लेकिन इसका जो मल्टीप्लाइकेशन आएगा वो ओ एम ही आएगा। मतलब ये, ये यहाँ पे क्या प्रूफ हो गया कि ये जो आर साइन थीटा है वो ओ एम के ही इक्वल आता रहेगा, यानी कि ये भी क्या है, कांस्टेंट है। तो बच्चों ये भी कांस्टेंट प्रूफ हो गया, मास तो कांस्टेंट है, वेलोसिटी भी कांस्टेंट है, तो फाइनली ये angular momentum भी क्या हो जाएगा बच्चों, कांस्टेंट हो जाएगा। तो ये फाइनली क्या हो गया आपका, M V R sine theta, इसकी जो वैल्यू आएगी कांस्टेंट आएगी। लेकिन बच्चों यहाँ पे ये यूनिट वेक्टर भी तो है, तो ये, ये, ये जो यूनिट वेक्टर है ये angular momentum की डायरेक्शन को बता रहा है, ठीक है। तो इसकी डायरेक्शन कैसे फाइंड करें, तो बच्चों यहाँ पे देखो ये आर क्रॉस वी लिखा है ना, आर पहले लिखा हुआ है, वी बाद में लिखा है, तो हम यहाँ पे स्क्रू रूल लगा, लगाएँगे, ठीक है, स्क्रू रूल। इसे कैसे अप्लाई किया जाता है, आपको देखो आर वेक्टर ये है, वेलोसिटी वेक्टर ये है, तो आपको आर से वी की तरफ क्या करना है, स्क्रू को घुमाना है, स्क्रू को घुमाना है। देखो ये एंटी क्लॉकवाइज, आर पहले लिखा हुआ है, वी बाद में लिखा हुआ है ना, तो आर से वी की तरफ आपको स्क्रू को घुमाना है। जैसे मैंने मान लो यहाँ पे स्क्रू को रख दिया है ऐसे, तो स्क्रू को आपको इस एंगल में घुमाना है, मतलब क्लॉकवाइज घुमाना है, ठीक है, आर से वी की तरफ, आर वेक्टर से वी वेक्टर की तरफ, ऐसे क्लॉकवाइज घुमाओगे तो जब आप स्क्रू को क्लॉकवाइज घुमाओगे तो स्क्रू किधर जाएगा, इनवर्ड जाता है, अंदर की तरफ जाता है। तो यहाँ पे हमें डायरेक्शन का पता चल जाएगा, ये जो यूनिट वेक्टर लिखा ना, ये डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा था। तो बच्चों इस angular momentum की जो डायरेक्शन होगी इनवर्ड होगी, इनवर्ड मतलब इनटू द पेज होगी, ठीक है। तो समझ में आ गया, ये वैल्यू तो कांस्टेंट आ रही है, तो angular momentum क्या प्रूफ हो गया, कांस्टेंट प्रूफ हो गया, और उसकी डायरेक्शन ऑलवेज क्या रहेगी, इनवर्ड रहेगी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो जाता है, ओके।